Hello Dosto, welcome to RK Tech and Solution. दोस्तों मेरा नाम है
Listen, gentlemen.
Listen gentleman, ये साला कौन सा नाम है?
दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसी अमेजिंग एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जिसे देखने के बाद आप भी यही बोलोगे, जी हाँ दोस्तों, तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो जानने के लिए वीडियो को end तक ज़रूर देखिए और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए।
मजा आया।
तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको जाना होगा अपने mobile के प्ले स्टोर में और प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना होगा XsCamera. आप यहाँ पर इस एप्लीकेशन का आइकन देख सकते हैं। इस एप्लीकेशन को आपको अपने mobile में इंस्टॉल कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है, तो यहाँ पर मैं इसे कर लेता हूँ ओपन। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको इस एप्लीकेशन में सभी परमिशंस दे के ओपन कर लेना है। एप्लीकेशन के ओपन होने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। दोस्तों इस एप्लीकेशन के साथ आप अपने mobile के front या फिर back camera के साथ जो रिकॉर्डिंग है वो कर सकते हो। इवन कि आप अगर इस एप्लीकेशन को बैकग्राउंड में क्लोज भी कर देते हो तब भी इस एप्लीकेशन के कैमरा से जो रिकॉर्डिंग होती रहती है और साथ में ही दोस्तों इस एप्लीकेशन के साथ जो माइक है वो भी वर्क करता रहता है। दोस्तों अब जाना है आपको इस एप्लीकेशन की सेटिंग्स में। तो यहाँ पर आपको आइकन दिखाई दे रहा होगा सेटिंग्स का, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको जाना है कैमरा एंड वीडियो सेटिंग्स में। तो यहाँ पर आपको क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कैमरा टाइप। यहाँ पर आप front या फिर बैक जो भी कैमरा आप यहाँ पर सेलेक्ट करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। यहाँ पर आप सेकंड नंबर पे देख सकते हैं रिकॉर्ड ऑडियो। अगर आप चाहते हैं आपका माइक भी साथ में और रहे तो यहाँ पर आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। फ्लैश लाइट भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से यहाँ पर जो सेट कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर आपको प्राइवेसी सेटिंग्स में जाना है। अगर आप चाहते हैं कि आप जो भी वीडियो रिकॉर्ड करें आपकी gallery में ना दिखाई दे तो यहाँ पर आप इसे ऑन ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्राइवेसी सेटिंग्स में आप अपने अकॉर्डिंग इसे सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको यहाँ पर इससे रिकॉर्डिंग करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको क्लिक करना है स्टार्ट कैमरा पे। स्टार्ट कैमरा पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो mobile से जो रिकॉर्डिंग है वो होनी शुरू हो जाएगी। और दोस्तों अगर मैं इसे यहाँ पर रिसेंट ऐप्स में भी यहाँ पर इसे क्लोज़ कर दूँ तब भी आप देख सकते हैं यहाँ पर जो रिकॉर्डिंग है वो होती रहेगी। यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन बार में यहाँ पर रिकॉर्डिंग नाउ का जो ऑप्शन है वो दिखाई देगा कि अभी जो रिकॉर्डिंग हो रही है। अगर आप चाहें तो इसे भी हाइड कर सकते हैं। अगर आप mobile ki screen भी ऑफ़ कर देते हैं तब भी इस कैमरा से जो रिकॉर्डिंग होती रहेगी। अब मैं आपको यहाँ पर जाके दिखा देता हूँ कि रिकॉर्डिंग हो रही है या नहीं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर नीचे की तरफ लिखा है स्टॉप कैमरा। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं रिकॉर्ड्स। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके mobile में जो भी रिकॉर्डिंग हुई है आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मैंने अभी रिकॉर्डिंग की है यहाँ पर वो शो कर रही है। दोस्तों इसी तरह से आप कहीं भी अपने front या फिर mobile के back camera के साथ ऑडियो के साथ जो वीडियो है वो रिकॉर्ड कर सकते हैं।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।